नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Himachal today news पर। तो दोस्तों, आज जो है कैबिनेट मीटिंग के जो बड़े फैसले हुए हैं उसके बारे में विस्तार में बात करेंगे, तो वीडियो में जो है अंत तक बने रहिए। हिमाचल में जो है एक जुलाई से अंतर्राज्यीय रूटों पर चलेगी बसें, ई कोविड पास की जो है अनिवार्यता खत्म और रात आठ बजे तक खुलेंगी सभी दुकानें। हिमाचल प्रदेश कैबिनेट की बैठक जो है मंगलवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में आयोजित की गई। बैठक में जो है कई बड़े फैसले लिए गए हैं। कैबिनेट में ने जो है बड़ा फैसला लेते हुए एक जुलाई से जो है बाहरी राज्यों के लिए सभी तरह की बस सेवाएं जो है पचास फीसदी जो है ऑक्यूपेंसी के साथ जो है शुरू करने का फैसला लिया है। और दोस्तों उसके साथ ही जो है प्रदेश में प्रवेश के लिए जो है ई कोविड पास की अनिवार्यता जो है उसको ख़त्म करने का फैसला लिया है। और प्रदेश में एक जुलाई से जो है सभी शक्तिपीठों में जो है मंदिर दर्शन के लिए खोल दिए जाएंगे, लेकिन सामूहिक जो है आयोजनों पर अभी भी रोक रहेगी। उसके बाद बात करते हैं शादियों व अन्य आयोजनों में जो है अब खुले स्थलों पर जो है सौ लोग शामिल हो सकेंगे और वहीं जो है हॉल या बंद स्थलों में जो है पचास लोग शामिल हो सकेंगे। और सभी दुकानें जो है अब सुबह नौ से रात आठ बजे तक खुली रहेंगी और बार और रेस्टोरेंट जो है रात दस बजे तक खुले रह सकते हैं। एक जुलाई से जो है यह सभी कर्मचारी भी कार्यालय आ सकेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही कमेंट करके हमें ये बताएं कि आपको आ, सरकार के फैसले कैसे लगे, कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।